दोस्तों, अगर आपका आधार कार्ड खो गया है और आपके पास ऐसा कोई प्रूफ नहीं है कि आप आधार कार्ड अपना बनवा सकें या निकलवा सकें, तो उसके लिए अपने नज़दीकी U I D A I regional office check कर लीजिए, वहाँ से आपका आधार नंबर प्राप्त हो जाएगा। अगर आपके पास ऐसी कोई रिसिप्ट है जिस टाइम आप आधार बनवाए थे वहाँ उस टाइम आपके पास कोई रिसिप्ट है, तो उसके थ्रू आप 1947 पे कॉल कर लीजिए, वहाँ से आपको अपना आधार नंबर प्राप्त हो जाएगा। अब आधार नंबर प्राप्त होने के बाद आपको कैसे आधार में मोबाइल नंबर अगर लिंक है तब तो आप आसानी से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं लिंक है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपना आधार नंबर प्राप्त होने के बाद घर बैठे अपना पीवीसी में कैसे आधार कार्ड मंगवा सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ब्राउज़र में टाइप करना है ई आधार। ई आधार टाइप करने के बाद जो सबसे पहले लिंक आ रही है ई आधार की, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ऐसी वेबसाइट आपको दिख जाएगी। आपके उसमें मोबाइल नंबर लगा हो ना लगा हो ये मैटर नहीं करता है, मैंने पहले बता रखा है। तो यहाँ पर आने के बाद आप ऑर्डर आधार पीवीसी वाले पर आ जाना है। यहाँ दूसरा ऑप्शन है, अगर आपके उसमें मोबाइल नंबर लगा हुआ है तो आप लॉगिन करके वहाँ से सिंपली ऑर्डर कर सकते हैं। फिलहाल अगर आपके उसमें आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं लगा हुआ है तो ऑर्डर आधार pvc कार्ड यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको ऐसा पेज दिख जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको आधार कार्ड मिलने वाला, कैसे मिलने वाला है पीवीसी में, इस, इस टाइप में आपको आधार कार्ड मिलने वाला है। इसका चार्जेस जो है पचास रुपये इंक्लूडिंग जीएसटी। जीएसटी और स्पीड पोस्ट का चार्ज मिला के टोटल पचास रुपये है। पचास रुपये में ही आपको ये आपके घर के एड्रेस पर मिल जाएगा। तो यहाँ इसको घर मंगवाने के लिए हमें यहाँ सबसे पहले अपना आधार नंबर टाइप कर देना है। यहाँ पर आधार नंबर टाइप करेंगे। आधार नंबर आप चेक करके ही डालना, ताकि क्योंकि इसमें कोई और डिटेल तो फिल कर नहीं सकते, ताकि कि पता हो कि आपका आधार है या नहीं, तो इसलिए अपना आधार कार्ड देख कर ही डालें। उसके बाद यहाँ से जो कैप्चा शो हो रहा है इस कैप्चा को इसमें फिल कर लेना है। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ से my mobile number not register, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर है तो डायरेक्ट सेंड ओटीपी भी कर सकते हैं, फिलहाल नहीं रजिस्टर तो यहाँ पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ से एक मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। जैसे सेंड ओटीपी क्लिक करेंगे मेरे नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगी, अपने जो भी नंबर आपने डाल रखा है उस पर ओटीपी पहुंच जाएगी। अब सिंपली उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर देना है।
OTP type करने के बाद यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट करके यहाँ से क्लोज कर दीजिए। एक्सेप्ट कर लिया। एक्सेप्ट करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद देखिए इस मेरा जो एस आर एन नंबर है वो जनरेट हो चुका है। अभी मुझे पेमेंट करना है पचास रुपये का, तो यहाँ से एक्सेप्ट करके मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से काफ़ी सारे ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। आप किस तरीके से आप अपना पेमेंट करना चाहते हैं वो सारे डिटेल्स खुल कर आ जाएंगे। तो मैं यूपीआई से करने वाला हूँ, तो यहाँ पर यूपीआई सेलेक्ट करके यहाँ पर फ़ोन पे ले ले रहा हूँ। फ़ोन पे लेने के बाद यहाँ से मैं अपना फ़ोन पे से रजिस्टर नंबर डाल दे रहा हूँ। ये मैंने अपना नंबर डाल दिया फ़ोन पे वाला। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद ये मेरा नाम इस पर आ गया। अभी मुझे प्रोसीड कर देना है। यहाँ से प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद अभी हमको अपने मोबाइल, दूसरे मोबाइल पे चार्ज चले जाना है। जो मैंने मोबाइल नंबर डाल रखा है उसका फ़ोन पे एप्लीकेशन जो है ओपन कर लेना है। वहाँ पर नोटिफिकेशन में ऐसा मैसेज गया होगा, जो पेमेंट लिंक गई हुई है उसको उसी लिंक से पेमेंट कर देना है। मैंने वहाँ से लिंक को वेरीफाई कर दिया है। अभी जैसे ही वहाँ से पेमेंट सक्सेस होता है, ये देखिए मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। सक्सेसफुल पेमेंट होने के बाद इसमें एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप मिल जाएगी। इसके लिए हमें कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद देखिए मेरी जो एक्नॉलेजमेंट है वो डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से मैंने डाउनलोड कर लिया, इससे अपना स्टेटस चेक करने के काम आएगा। ये मेरा डाउनलोड हो चुका है, डाउनलोड से दिख जाएगा। और फिलहाल मैं एक स्क्रीनशॉट भी कर ले रहा हूँ। तो ये तो हो गया, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से मैंने कर लिया कि मेरे पास आधार भी नहीं था। ये मान लो मेरे पास कोई डिटेल नहीं थी, फिर भी सिर्फ आधार नंबर था। अगर आधार नंबर नहीं होता तब भी ये मिल जाता बिल्कुल आसानी से।
वो हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आसानी से मिल जाता है। मेरे पास आधार नंबर था, उसमें मोबाइल नंबर नहीं रजिस्टर था, मैंने ऑर्डर कर दिया। ये मेरा ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से दस दिन के अंदर मेरे घर डिलीवर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये जानकारी अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.